हेलो दोस्तों, Sb Vlog में आप सबका स्वागत है। तो आज हम आप सबके साथ इस घड़ी को लेकर कुछ टिप्स टिप्स कह सकते हो या फिर नए Idea, तो कुछ भी हो, तो घड़ी को लेकर मैं कुछ दिखाने वाली हूँ जो कि बहुत ही काम आने वाली है। क्योंकि जब ये घड़ी ख़राब हो जाती है तो हम सब एक तरफ फेंक देते हैं या फिर कूड़े वाले को दे देते हैं। तो चलिए आज हम इसी का इस्तेमाल करेंगे, किन-किन जगह में ये इस्तेमाल हो सकती है। तो ये देखिए दोस्तों, जब इस छाते को आ, हम इस तरह से रखते हैं, अगर इस फीता ना हो यानी कि बांधने वाली कोई डोरी ना हो, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम उसी घड़ी को यूज़ करेंगे। यानी कि जो घड़ी हम एक तरफ फेंक के रखा था उसी घड़ी को अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो देखने में तो बहुत ही बढ़िया लगेगा दोस्तों। और इसको कहीं पे भी हैंग करके रख सकते हो, इसको जहाँ पे भी रखोगे देखने में बहुत ही बढ़िया लगेगा दोस्तों। अगर ये टिप आप सबको अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर दे देना। चलिए बढ़ते हैं अगले टिप की तरफ। अगले टिप भी होगी इस घड़ी को लेकर। इस घड़ी को कहाँ-कहाँ इस्तेमाल करूँगी आप सब देखते रहिए। उससे पहले मैं दूसरी अम्ब्रेला को भी अच्छे से रख दूंगी। तो मैंने पहले वाली तो घड़ी लगाया है, अब दूसरे वाली को कैसे रखूँगी। तो इसकी भी अगर डोरी ना हो बांधने वाली तो कोई भी इस तरह की जो वेस्ट मोजा होती है तो मोजा के अंदर डाल दोगे तो एक तो इसमें धूल मिट्टी नहीं लगेगी और जगह भी कम लगेगी। और इसको कहीं पे भी हैंग करके रखो, देखने में बढ़िया लगेगा। तो इस ट्रिक को भी आप सब आजमा सकती हो, बहुत ही बढ़िया टिप है दोस्तों। तो चलिए बढ़ते हैं अगले टिप की तरफ। अगले टिप होगी उसी घड़ी को लेकर। तो घड़ी को हम और कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि आप सब देख सकते हो मैंने पर्दे के पास आ गई हूँ और इसी पर्दे को कभी-कभी इस तरह से एक जगह में करना पड़ता है। और इसके लिए हमें बाज़ार से कई तरह के मिलती है जो हमें ख़रीदना पड़ता है। तो अगर इस तरह की वेस्ट घड़ी यानी कि बर्बाद हो चुका है, इस तरह की घड़ी एक तरफ फेंक के रखा है, तो इस तरह की जगह पर इस्तेमाल कर सकते हो। अगर पर्दे पर इस तरह से घड़ी को लगाओगे देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा दोस्तों, आप सब देख सकते हो। ये टिप भी अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर बनता है दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं दूसरी टिप की तरफ। दूसरी टिप भी होगी उसी घड़ी को लेकर। तो जब हम आयरन करते हैं तो आयरन करने के बाद आयरन को सबसे पहले तो अच्छे से ठंडे हो जाना चाहिए। उसके बाद वायर को इस तरह से फोल्ड करूँगी और इस तरह से फोल्ड करने के बाद यहाँ पे कुछ भी लगाकर बांध सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर इस तरह की घड़ी हमारे घर में है तो यहाँ पे भी हम घड़ी का इस्तेमाल करूँगी, क्योंकि जहाँ पे भी इस आयरन को रखूँगी देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा।
ये देखिए दोस्तों, इस तरह से भी इसको माने घड़ी को यूज़ कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही, फिर कल मिलेंगे। इतने समय तक मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।